नमस्कार आदाव नियूस क्लिक में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बात करेंगे कश्मीर के मौजूदा हालात के बारे में और इस विशे पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है स्वागत तो पहला सवाल तो यही रहेगा कि पांच अगस के बाद से अब इतना समय गुज़र चुका है कश्मीर में मौजूदा हालात किस तरह के हैं आप बताएं कुछ बहुत ही तकलीब दे हैं बहुत ही दरदनाक है पेनफुल है यहां दिल्ली में रहकर अंदाजा नहीं लगाया जा सकता है कि कश्मीर के आवाम पर क्या गुज़री है और वहां रोज मेरा जिन्दगी किस कदर मुतासर हुई है जो फैसला सरकार ने पांच अगस्त को लिया पूरा विश्वास तो तूट ही गया है लोगों का जिन्दगी का रुख भी बदल दिया है सरकार ने जो आज तक आशाय थी एस्परेशन थी उनको इतना दचका लगा कि जिसका अंदाजा नहीं जिसे मेजर करना बहुत ही मुश्किल है अमोमन एक लफ़ इस्तेमाल किया जाता है कि एलेनेशन की लेवल कितनी है क्या है कश्मीर के बारे में जब भी बात होती है अब कुछ बचा ही नहीं जिसे हम ये कहेंगे कि एलेनेशन हुई है पूरी कॉमिनिटी लोगों के आज बेवस मुशूस कर रहे हैं बेट्रेड मुशूस कर रहे हैं जिसे दोखा किया गया है और फिर जैसा कि पुरे देश के लोगों को मुवलूम है कि एक चन्द लोगों ने अपने आमिराना हाउस को पूरा करने के लिए अपने एजन्डे को कॉमिनल एजन्डे को पूरा करने के लिए आइसा फैसला लिया जिसके बारे में आम कश्मीरी आम कश्मीरी के लिए अंदाजा करना सोचना भी कभी मुम्किन नहीं था जैसे पहाट तूट पड़ा है लोगों पर और अभी तो आपको मुलूम है किन हालात में कश्मीर के लोगों ने रिश्टा जोड़ा हिंदुस्तान के साथ मुलक के साथ वो हालात कैसे थे मुलक तक्सीम हुआ था आजादी के बैद एक और मुलक बना था पाकिस्तान कश्मीर की सरहद मिलती थी मजभब के एतिवार से भी उनमें आपस में यक्सोई थी रेडर साए थे लेकिन तब भी कश्मीर के लोगों ने और कश्मीर की लेडर्शिप ने कहा कि मजभब की बनियाद पर हम अपने फ्यूचर का फैसला करेंगे ले वो भी कश्मीरी अवाम ने एक तहरीक लड़ी थी मॉमिंट लड़ी थी कुईट कश्मीर नाम पर महराजा की बादशाहत के खलाफ मतलब कुल अनानी तानाशाही के खलाफ जागिरदारी के खलाफ और अवामी राज काइम करने के लिए अवामी हकुमत काइम करने के लिए और काशकारों को आम किसानों को जमीन दिलवाने के लिए कारज माफ करने के लिए बहतर मस्तक्बल बनाने के लिए और यहां पर भी बाकी देश के अंदर कुईट इंडिया मॉमेंट थी और कुईट इंडिया मॉमेंट में सारे लोग शामिल थे हिंदू थे, मसल्मान थे, बोध थे, क्रिस्टिन्स थे हर खिते के लोग थे, हर जबान बुलने वाले लोग थे और बीच में बदकिस्मती से कुछ और नारा भी बना मलक तक्सीम करने का, मलक तक्सीम होने का, जो हुआ और जिसकी वज़ा से हमें आज भी मुलूम है, दर्दनाक दास्ताने हैं जब पंजाब तक्सीम हुआ बाई बाई का दूस्मत बन गया, हमसाया हमसाया का दूस्मत बन गया, बंगल में क्या हुआ और पिर जमु में भी हमारी रियास्त जमु में भी हुआ, बहुत कतलrome गर्दग गरी हुई, लेकिन एक कश्मीर बचा था एक जगा भची थी जहां हमारे जो पुरे समाज के लोग मुसल्मान हूँ या कश्मीरी पंडित तो बहुत कामते अदाद में उनको तकलीफ नहीं पहुँचने दी अपने हमसाया बाई बहन ने कश्मीरी मुसल्मान ने अपने हिंदू बहन को बाई को बचा के रखा ये मिसाल है आज उसके बाईद क्या हुआ हमारे सामने हैं तो उन्होंने एक रिष्टा जोड़ा और इस रिष्टे में लंबी मुदद तक बहस हुई कश्मीर की लीडर्शिप ने जो मुलकी लीडर्शिप है जिसमें पंडिस जवला नहरू थे मिस्टर पटेल थे अबल कलाम आज़ाद थे और सारे लीडर थे उनके साथ बहस हुई और ये जो एक रिष्टे की बुनिया डाली गई उस पर बहस हुई कानस्ट्रुमेंट इसम्बली में कि ये एक यूनिक सिचिवेशन है अलग थलग सिचिवेशन है सुरत अहाल है जिसमें पाकिस्तान कहता है ये मेरा इसा है मजभ का सौहरा लेकर या सरहदे मिलती हैं उसका सौहरा लेकर लेकिन उन हालात मैं भी कश्मीरी आवाम ने ये फैसला लिया कि हम रिष्टा जोड़ेंगे तो उसी यूनिकनेस को जान में रखते हुए कानस्चिवेट एसमबली के जो फाउंडर्स हैं बन्याद डालने वाले हैं और जमो कश्मीर की जो लीडर्शिप है उन्होंने निगोसेशन करके तवील मुद्द के लिए एक रिष्टा जोड़ा एक पन्ना भांदा रिष्ट एका आईन के जेरिये कानस्चिवेट के जेरिये वो भी सड़क पर नहीं वो भी कानस्चिवेट एसमबली में और उसमें आज बदकिसमेती से पठेल साहब को नहरू साहब को अलग-अलग तरीके से उन्हें इस्तिमाल किया जाता है लेकिन तारीख को जुटलाया नहीं जा करना देश के लिए भी ठीक नहीं है आने वाले जेनरेशन के लिए भी ठीक नहीं है और हमें उमीद है कि वो इसमें कामयाब नहीं होंगे लेकिन हकीकत यह है कि यह जो रिश्टा बना यह एक कमपैक्ट था यह एक आपसी महादा था जिसे हम एग्रिमेंट के तोर पर हुआ कि जो ये 3700 का रिश्टा है यह प्रविजन है कानेश्ट्रूशन का इसे रिटिफाई किया जाएगा एक और कानेश्ट्रूट एसमबली बना कर जमू कश्मीर में यह एक जगह है जहां एक तो मुलक कानेश्ट्रून्ट एसमबली है दूसरी अलग जमू कश्मीर की अलग कानस्टुमंट इसंबली थी, दो काम थे, एक अपना आइन बनाना, विधान बनाना, और साथी साथ, ये जो आइन का सवाल है, जमू कश्मीर के बारे में जो प्रॉविजन्स हैं, तिन सो सथर, उसको रैटिफाई करना हूँ. आज हमें क्या बताया जा रहा है? कि ये आरजी है, आरजी था, तब तक, जब तक, जमू कश्मीर की कानस्टुमंट इसंबली ने इसको रैटिफाई किया, बोल जाते हैं ये लोग, अगर उस चीज़ को ये आरजी समझते हैं, तो ये जो रिष्टा है, ये भी आरजी बन गया ना फिर, और यही तो हमारे, जो और सरहत पार के लोग आज भी चला रहे हैं कि ये रिष्टा पाइदा रिष्टा नहीं, मजबूत रिष्टा नहीं, ये पक्ता रिष्टा नहीं, तो बला हमारे जो लीडर हैं, जो आज जन्होंने गदी को संबाला है, अमीत शाह साहब, और वो तक्रीर करें पारलिमेंट में कहे, वही बाशा बोले, जो उनको रास आ जाए, ये अफसूसनाग है, ये देश के खलाफ है, ये जमु कश्मीर के अवाम के खलाफ तो है ही, लेकिन देश के साथ जो रिष्टा, जो उसकी बुनिया डाली गई है, लंबी मुद्द में बहस के दवरान, यहां की लीडर्श साहब, अबुलकलाम, आजाद, और लोग, उन्होंने एक साथ मिलकर, जिस रिष्टे की बुनिया डाली, आज उसी पर कुलहाडा मारा, इस सरकार ने, पांच अगस्त को, और वो भी, नंगे तरीके से, बिरहना तरीके से, आईनी जाबितों की परवा किये बिना, तो लाज को लेकर हम आपके साथ रहे, आप ये तो दोनों को पूछ कर, अगर ये इस रिष्टे को तोड़ना है, अगर आप चाहते हैं कि ये रिष्टा तोड़ जाए, तब भी, हमें भी पूछो, दोनों को पूछो, क्योंकि ये रिष्टा, रिष्टे की कड़ी बनी है, दोनों को पूछ कर एक को पूछ कर नहीं यह एकतर का फैसला आप ले सकते हैं यह कानूनी तोर पर आईनी तोर पर जाइज नहीं है कोई बचा नहीं कोई परिवार नहीं जिसको तकलीफ नहीं पहुची है दिल पर चोट नहीं पहुची है यह हम जानते हैं और पहली ही और आज आप देख लीजिए पूरा पूरा जो कश्मीर है वो एक जहल खाना है मत समझ लीजिए आप जैसे आपको और मुझे हमें यहां बात करने का मौका मिला है यह तो अभी सुप्रीम कोट की महरवानी से मैं यहां हूं इलाज की खातिर तो आपके साथ बात क करने का मौका मिला है लेकिन वहां पिंजरे में बंद रखा है पूरी आबादी को और फिर जो भी पुलिटिकल लीडर्शिप है जो भी सिवल सोसाइटी है जो भी आम कारकुन है दूर दराज जेलों में फैंक दिया गया है गरू में बंद गया गया है और जो टूरिजम के नाम पर अब भी ये चर्चा कर रहे हैं ये लोग कोई जो भी रेस्टा हाउसेज गेस्टा हाउसेज हैं उनको भी बंद रखा है लोगों को ये क्या कहते हैं बहुत जूट कह रहे हैं मुलक को मुलक के अवाम को और मैं आपको आपके इस निवस चैनल को मुबारक बार देना चाहूंगा आप अपनी तर्फ से कोशिश कर रहे हैं कि बात सही बात पहुंच जाए लोग हूं तक हमारे मुलक के लोग जानकारी हासल करें अपने लोगों के बारे में ये सरकार अपने ही शहरियों के बारे में क्या कुछ कर रही है आपने जैसे बताया कि वहां पर सब कुछ एक बहुत ही भयानक पहरेदारी है कश्मीर में इस वक्त बहुत नजरबंदी है तो इस सब के बीच में लोग क्या अपना जो विरोध है वो दिखा पा रहे हैं और कैसे दिखा पा रहे हैं आज ये कहते हुए मुझे बहुत बहुत मुझे मेरे जजबात भी आप मुछसूस करते हूंगे कि उनका भी इज़ार है क्या कुछ कर लें लोग कितनी फोजे हैं वहां कई सालों से और अभी कितनी फोजे भेज़ दी गए पूरा क्रैक डाउन है पूरा लॉक्डाउन है कौन सा गाउं है कौन सा महला है जहां हमारे सेक्यूरिटी फोर्सिस के कंदूं पर ये बोज नहीं डाला गया कि रखवाली कर लो किस से किस की रखवाली करनी है और इसमें लोग क्या करें वो भी जिन्दा रहना चाहते हैं वो भी अच्छी जिन्दगी चाहते हैं हमारे बचे भी सुकूल जाना चाहते हैं काले जाना चाहते हैं हमारे छोटे बड़े लोग जो हैं वो भी जीना चाहते हैं वो भी कारबार करना चाहते हैं दुकान खोलना चाहते हैं खेत पर जाना चाहते हैं लेकिन सब कुछ बुर्बाद करके रख दिया है इनों है आज अब हालत यह है कि एथिजाज करने के लिए गुझाईश नहीं अभी आपको मुलूम होगा चन्दिन होगे कुछ सीनियर स्टीजन्स जो हमारे बहने हैं उन्होंने डजन्स एक दरजन के करीब कौन सा पाह तोट पड़ता है बताईए उन्होंने आखर कहा कि क्या कर रहे हो उनको गरिफ्तार किया कानून तोड़ दिया कौन सा कानून इस हमारे इस देश में जहां आई बाई के बारे में बचे के बारे में बात करने का हम भी नहीं है रहाँ यह मजबूत सरकार कहने वाले दम भरने वाले इस गदर खोफ़दा हैं कि चंदником वरदें जमा हो जाये हैं और डर जाती हैं इनके आईवान लर्द जाते हैं उनके लिए भी जगा नहीं है बाहर और जेल में बेज दिया जाता है आज यही जो अख़वार हैं आप कश्वीर से जो चपने वाले अख़वार हैं आज देख लीजिए वो गैजट बन गए हैं सरकार के जो सरकार का हुकम होगा वही सब जाएगा यहाल है वहां का लेकिन फिर भी मैं वहां के आपने अवाम को सिलूट करता हूँ उनके सब्र का भी इम्तिहान है उनके जजबे का भी इरादे का भी आज उन्हें एक इम्तिहान से गुजरना पड़ रहा है वो आज दुकाने बंद करके बैठे हैं एक गंटे दो गंटे के लिए दुकान खोलते हैं एफजाज हैं पूरी दुनिया से एफजाज है क्या हम भी इस दुनिया में ही है हमारी भी सुनो मुलुक के हर मकतब फिकर जो भी लोग है यहां चाहे उनका, उनकी स्यासत क्या है, उनकी सोच क्या है, किस दर्म से है उनका तालुक, शहरी होने के नाते वो भी फर्याद कर रहे हैं, हमारी बात तो सुनो, आज बचे सुकूल नहीं जा रहे हैं, पैरेंट्स नहीं बेज रहे हैं, एतिजाज है, प्रोटेस्ट है, और वो ब पढ़ना चाहते हैं, हम भी बेहतर जिंदगी चाहते हैं, बेहतर फ्यूचर चाहते हैं, लेकिन जो किया है सरकार ने हमारे साथ, बहुत दुख मिला है हमें, हमारे पास एतिजाज करने का और कोई रास्ता नहीं, लेकिन यही एतिजाज है, हम अपने आप को ही तकलीव दे सुकूल ही ना जाए आज मुलाइजम दफ्तरों ना जाना नहीं जाता है ये नहीं कि वो काम नहीं करते हैं काम करने वाले लोग हैं वो उन्हें मौलूम है इससे तक्रीब होती है वहां के अपने अवाम को लेकिन फिर भी एध्याज के लिए और कूछ सा राज्टा बचा है कलम कार कलम लिखने वाला कलम बंध है क्या लिखेगा ताला लगा है रोने पर ताला लगा है बंदिशे लगी है तो ये सूरत हाल में तब भी लोग खड़े हैं तब भी लोग सबर से काम ले रहे हैं इस उमीद पर कि देश के लोग उस दर्द को जानेंगे और सरकार को समझाएंगे कि ये रास्ता मुलक के लिए ठीक नहीं ये रास्ता तबाही का रास्ता है गाटे का सोदा है इससे नुकसान होगा इससे बरबाद होगी जमू कश्मीर लदा की रियासत उसको दो हिस्सों में तक्सीम किया गया और आज तैयरी कर रहे हैं ये लोग आने वाले चंद दूनों में ऐलान कर लेंगे किस चीज़ का किस चीज़ का वो जो आज तक हमारे मुखालिफ करना पाए तुकड़े करने के एक रियासत को जिसको संभाला था आज तक पिछले डेड़ साल का उरसा हुआ एक साथ या अलग सवाल है बोद है वहां मुसल्मान है वहां हिंदू है वहां सिख है वहां ये तो खुबसूरती है हमारे वतन की पूरे वतन की और इसे को ये बरबाद करना चाहते हैं हम तो इसको संभालना संभाल के रखा था आज तक और संभालना चाहते हैं आने वाले वक्त मे भी गिले हो सकते हैं आपस में जो लदाख में रहने वाले लोग हैं करगल में रहने वाले लोग हैं उनको आपस में भी गिले हो सकते हैं और बाकी लेडर्शिप के साथ भी गिले हो सकते हैं हो सकता है लेडर्शिप ने उनकी आरिजों को तमनाओं को एस्परेशन को ना समझ सपरेशन किन से अपनों से नहीं रास्ता ढूंडना है एक साथ जिन्दगी के सफर को आगे लेनी के लिए आज जमू है कश्मीर में जो एक ताज था जिसके बारे में ये कहा जाता है ये ताज है मुलुक का आज ताज कहा है पाउं के नीचे रख दिया है आपने स्पेशल स्टैटस से आप जो स्टेट का भी स्टैटस है वो भी नहीं रखा और किसी से पूछा भी नहीं एसमबली नहीं एसमबली से पूछते थे पुलिटिकल लीडर्शिप बंद है उन से नहीं पूछना सायसी कारकुनों से पूछना वो यूपी के कई जहलों में हरियान कि कही जहलों में बंद है लेकिन पूछे बेना सब कुछ कर लेना ये तो जाबिरू ने भी आज तक नहीं किया बलकि जबर की कहनिया भी अगर आप मुझे पूछ लेंगे वो कहनिया भी आज माद पड़ी है वो जो आज तक जबर का चप्टर रहा है वो भी आज या उससे भ कितनी भी बियानक हो अंधेरा कितना ही बियानक हो सुभू को आना है दूरर आना है और हमें अमीद है कि हमारे वतन के लोग कनिया कुमारी से लेकर कश्मीर तक बंगल से लेकर जमू तक लडाक तक हमारे हर प्राइत के लोग जो इन्हों ने भी हम उनका शुक्र गुजार है। बाकि हमारे स्टूडन्ट्स ने हमारे बहनों ने मुक्तिरिफ जगों पर खोब के साए मैं भी डर के साए मैं भी हम उनका शुकर गुजार हैं उनका वो विश्वास अगर है कुछ आगे बढ़ने का वो विश्वास वही सॉलिडरिटी का जो उन्होंने पैगाम भेजा है इस नाजुख वकित में जमू कश्मीर के आवाम को एक सवाल मैं आप से पूछना चाहूंगी वहां की राजनीती के बारे में क्योंकि मेंस्ट्रीम जितने भी पॉलिटीशिन्स हैं उनको तो नजर बंद किया गया है अभी बीडीसी चुनाव के लिए घोष्णा कर दी गई है तो इस सब के बीच में सरकार के तरफ से ये पी दावा है कि सब कुछ नॉमल है नॉमल्सी है लेकिन आप महां प्रोटेस्ट नहीं होने दे रहे हैं किसी चीज का तो उस सब के बीच में लोकतंत्र कहां बच जाएगा लेकिन मैं एक चीज बताऊंगा देखे इनके दावे जो है ना बीजेपी सरकार के नार्मल्सी के कौन यकीन करता है सेलब डिसप्शन है अपने आपको दोखा दें वो देते रहें उनकी मर्जी नार्मल्सी है ना जो रेस्टिक्शन हैं उनको उठा लें जो क्लैप डाउन हैं वो उसको खत्म कर लें जेलों के दरवाजें थानों के दरवाजें खोल देना और फिर देख लेना ये अलग सवाल है कि जमु कश्मीर के आवाम ने अपने तजरिबे से सीखा है कि हमारे मसाइल का हल बंदूख नहीं बारूद नहीं अपने तजरिबे की बनियाद उन्होंने काफी कुछ खून उनका खून बहच चुका है रूंग्टे खड़े हो जाते हैं ये दरदनाक स्लसला रहा है आज कई जहईयों से डिकेड से तो उन्होंने अपने तजरिबे की आधार पर सीखा है कि टकराव से मसला हल होने वाला नहीं ना मारधार से गोली से और लोग क्या कहें जहाद के नाम पर मिलिटनसी के नाम पर उनकी मुश्किलात में इजाफा ही हुआ है कमी नहीं आई है ये उनका तजरिबा है लेकिन हमारी बदकिसमती है कि सरकार सुनती नहीं है ये बाते आज भी अगर है कुछ जिस पर तक्या है वो कश्मीर की जनता पर भरोसा नहीं है ये सरकार का ये तब भरोसा था जब इंडियन आर्मी नहीं थी कश्मीर में अभी आई नहीं थी जब पाकिस्तान की तरफ से हिमायत पर ट्राइबल्स हा गए उन्होंने जबरदस्ती कश्मीर को हिच्हाना चाहा उनको किसने रोका फोज नहीं थी हिंदोस्तान की वो भी लैंड नहीं कर पाई थी सिरी नगर में बारामला में किसने उनको रोका कश्मीरी नवजवानों ने बगेर यह थियार मकाबला किया कहा नहीं यह हमारा बतन है मज़भ की बन्याद पर लूट मार हम होने नहीं देंगे इसका फैसला तुम नहीं हमने करना है यहां की जंता नहीं करना है और यहां हमारी रीत है, हमारी रिवायात है ट्राडिशन्स है वो कुछ और है हम मसल्मान जरूर हैं लेकिन पहले कश्मीरी हैं तो आज यह भूल जाते हैं आज हर जगह पर फोज और फोज के नाम पर कहते हैं नार्मल सी हैं कबरिस्तान में भी कबरिस्तान को भी आप नार्मल कहें शम्शान घाट को भी आप नार्मल कहें महां बोलेगा कौँ आज जमू कश्मीर में यह पुरे देश को मौलूम होना चाहिए किसी भी पुलिटिकल पार्टी को मीटिंग करने की इजाज़त नहीं जलसा करने की इजाज़त नहीं बंद कमरे में इजलास करने की इजाज़त नहीं एक पार्टी है वह बीजेपी बोगूम रहे यह तुफ़ा पेश करना चाहती है बीजेपी जमुहुरियत का हिंदुतवाद हिंदुतवा के जो तर्ज की जमुहुरियत है यही माडल है जिसको वो पेश करना चाहते है पूरे देश के सामने मैं इसी लिए कहना चाहूँगा देशवासियों को अपने भाईयों और बहनों को यह सरकार कहती कुछ है करती कुछ और है इनके एरादे कुछ और है आज कश्मीर पर यह आँच आई है कश्मीर के कल्चर पर कश्मीर की आइडिन्टी पर किसे मालूम के कल यह छुरा कहीं और भी गोपा जा सकता है कल निशाना कुछ और भी हो सकता है सापदान रहने की जरूरत है जो लोगों को अभी भी इलूजन है संग परिवार की स्यासत से फिर कपर स्यासत से हमारा मश्वरा होगा के कश्मीर को देखें कश्मीर को परखें आज हमारी ये बदकिस्मेती है के पहरे बिठाए मीडिया पर भी पहरे बिठाए हैं एक दूसरे को मिलने पर भी लेकिन तारीख ने कई बार फैसले दिये हैं बदलना है जमाने को जिन्देगी का सफर आगे बढ़ता ही जाएगा ये तारीख ने कई बार फैसला सुनाया है और हमें उमीद है कि आने वले वक्त में भी कश्मीर के बारे में और पुरे मुलक के बारे में भी कश्मीर समेत एक नया बाब शुरू होगा रोशन बाब शुरू होगा, लड़ना होगा, आवाद उठानी होगी, जुदिजहत करनी होगी, पुरमन तरीके से रास्ते ढोंडिने होंगे, एथिजाज के जाहिर हैं, लेकिन आने वाला कल उसे काद नहीं किया जा सकता है, ज्यादा देर. एक आखरी सवाल मैं पूछना चाहूंगी, कि अभी ही जो पिछले एक महीने के दोरान खबरे आएं, कश्मीर में जैसे कि पहले कभी नहीं हुआ था कि जहां हिंसा हुई, वहाँ कश्मीर के बाहर के किसी को मारा गया हो, अभी इचहतिस गड़ के एक मजदूर की हत्या हुई है वहाँ पे, पंजाब के एक सेव्यापारी की हत्या हुई है, तो ये जो एक नहीं एक ट्रेंड भी नज़र आ रहा है, अगर इसके बारे में आप, नहीं, ये इस में, मेरे ख्याल में, मेरे पास अलफाज नहीं है, इसके जितनी मजबत की जाए, ये एक शर्मनाक आते हैं, शेमफुल, किसी भी सूरत में इसको जिस्टिफाइ किया नहीं जा सकता, किस ने किया, कैसे किया, इसकी ताकीकात होनी चाहिए, और जिन लोग ने भी किया, उन्हें सक्ट से सक्ट सजा मिलनी चाहिए, ये हमने बार बार मतालबा पहले भी दोराया है, और हमारा ये मानना है, कि कोई भी शक्स, कोई भी ग्रूप, किसी भी वज़ा से, किसी भी अनार्वन शक्स को मारे, वो पूरी इनसानित का खतल है, और ये भी, ऐसे अनासिर भी, ऐसे ऐलिमेंट्स भी, जन्होंने इन बेगुनाहूं को मारा, वो कश्मीर के दोस्त नहीं, कश्मीर क हर कश्मीरी ऐसी गलत कारिबाईयों के मजबत के बिना रहने ही सकता और कोई भी जीहोश कश्मीरी ऐसा नहीं जिसे सद्वा नहीं पहुँचा होगा ऐसी अलमनाक वायरदातूं से और मुझे उमीद है कि कश्मीरी आवाम में हिम्मत है होसला है और वायसे अनासर को पसंद नहीं कर लेंगे उनको आईसोलेट कर लेंगे उनके लिए जगा नहीं है कश्मीर के समाज में ये हमारा मानना है ये हमारी रिवायत रही है हम आईसाथ अपने विचार साजह करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया उमीद है कि कश्मीर में हालात जल्दी बहतर होंगे और वहां की जनता को अपनी बात करने का मौका मिलेगा पैथर तब होंगे जब आप यहां संभालेंगे जब यहां आवाज उठेगी यह जो हमारे होकुमरान हैं ताना शाही के राज़ते पर चलने वाले उन पर रोक लगाने की जुरुरत है ऐसा होगा यह हमें यकीन है बहुत बहुत शुक्रिया नियूस क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जोड़े रहे हैं इस चैनल से हम और भी ऐसे ही मुद्दो पर और भी बातें आपके सामने लेकर आएंगे शुक्रिया